नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. देश के बहुत बड़े पत्रकार AkshayKumar, माफ कीजिएगा कलाकार। दरअसल होता यह है कि हमेशा याद रहता है कि AkshayKumar जो है वो पत्रकार है, क्योंकि उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का इंटरव्यू लिया था, या कहिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनको इंटरव्यू दिया था। वैसे आजकल समझ में नहीं आता कि पत्रकार कलाकार है कि कलाकार पत्रकार है। जो सवाल पूछा जाना है वही सवाल पूछते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का मन पढ़ लेते हैं। तो आप ही बताइए कि AkshayKumar पत्रकार है या कलाकार है, दीपक चौरसिया पत्रकार है या कलाकार है, और भी जो लोग इंटरव्यू लेते हैं प्रधानमंत्री का वो पत्रकार है कलाकार है। खैर, इस पर बात नहीं करनी है। बात करनी है MissionRaniganj, एक फिल्म आने वाली है AkshayKumar की, या आप कहिए भारत कुमार की, या कहिए इंडिया कुमार की। इंडिया इसलिए कि हाल ही में उनको इंडिया की सिटीजनशिप मिली है, लेकिन अब लगता है कि इंडिया से उनका मोह भंग हो रहा है। तो उनकी आने वाली फिल्म MissionRaniganj, उसका नाम था, पूरा नाम था फिल्म का MissionRaniganj the great Indian rescue, ये नाम था फिल्म का। और जब भारत और इंडिया का विवाद शुरू हुआ तो उन्होंने फटाफट इसका नाम कर दिया, पोस्टर का नाम TheGreatBharatRescue, MissionRaniganj the great Bharat rescue. अचानक से इंडिया से मोह भंग हो जाता है AkshayKumar का और वो इसमें सुधार कर देते। ये उन्हीं का ट्वीट है, ये देख लीजिए, AkshayKumar का ट्वीट है और इसमें उन्होंने लिखा था watch the story of India's true hero with mission on Raniganj in cinemas on six October. 6 अक्टूबर को रिलीज होने वाली India's true hero, India's true hero जो है ये उनका, आप साफ साफ देखिए, ये इंडियाज ट्रू हीरो, ये AkshayKumar का अपना ट्वीट है। तो MissionRaniganj ये फिल्म है और इसके बाद वो क्या करते हैं कि AkshayKumar फिल्म का नाम बदल देते हैं और फिल्म का नाम बदलकर क्या करते हैं, MissionRaniganj the great Bharat rescue. ये AkshayKumar का ही ट्वीट है, poojaentertainment की बनाई हुई फिल्म है, वो इसको कर देते हैं MissionRaniganj रेस्क्यू। ये AkshayKumar का एक बार फिर से ट्वीट देखिए, एक तरफ MissionRaniganj के साथ उन्होंने यहीं पर जहां ये भारत लिखा हुआ है वहां उन्होंने कर दिया था इंडिया रेस्क्यू। ये जो है ये भारत की जगह इंडिया था इसके पहले वाले ट्वीट में। तो आपको बता दें कि MissionRaniganj जो है वो बंगाल की एक घटना पर आधारित है। पश्चिम बंगाल में कोयले की खदान है, बहुत बड़ी खदान है। MissionRaniganj फिल्म का नाम है, रानीगंज जगह का नाम है और ये बात है उन्नीस सौ नवासी की।
1989 उसकी घटना पर यह फिल्म आधारित है। मतलब उन, अगर ये नवासी कर ले तो 11 साल उधर 23 साल इधर, मतलब 34 साल पुरानी घटना पर यह बनी हुई फिल्म है। रानीगंज, नाम से ही पता है आपको कि रानीगंज कोल फील्ड पर, कोल फील्ड में यह घटना घटी थी। वहां पैंसठ मजदूर फंस गए थे, पैंसठ मजदूर, और उसके बाद उनको रेस्क्यू किया गया था। वहां बहुत बड़े इंजीनियर थे जसवंत सिंह गिल, उन्होंने पूरे रेस्क्यू ऑपरेशन को अपनी जान पर खेलकर अंजाम दिया था। तो उस पर यह फिल्म आधारित है। लेकिन तब यह इंडियन ऑपरेशन था। AkshayKumar ने जो फिल्म बनाई वो भी इंडिया की कहानी बताई। बाकायदा पोस्टर में ये जो भारत आप देख रहे हैं इसका नाम इंडिया लिखा था। लेकिन जब ये इंडिया बनाम भारत वाला विवाद छिड़ा तो AkshayKumar तो आप जानते हैं पहले कनाडा के थे, हाल में इंडियन हुए हैं। अब उन पर इंडियन से काम नहीं चलता, उन पर भारतीय होने का, भारतवासी होने का बड़ा उबाल मार रहा है। तो ये अचानक से क्या होता है कि फिल्म का नाम बदल दिया जाता है। और ऐसा भी नहीं है, चौथी बार फिल्म का नाम बदला गया है, तीन बार कुछ और था, अलग-अलग। गिल के नाम पर पहली दफा इस फिल्म का नाम रखा गया था, उसके बाद जो है कुछ और रखा गया और इसके बाद फिर से बदला गया, इंडिया से हटाकर भारत किया गया। लेकिन कहानी साहब ये नहीं है। मुझे ये नहीं बताना है कि AkshayKumar ने फिल्म का नाम बदल दिया, मुझे ये बताना है आपको कि जब फिल्म का पोस्टर इतना फर्जी है तो फिल्म कैसी होगी इसके बारे में। ये देखिए पूजा एंटरटेनमेंट का पोस्टर है, poojaentertainment production, Vassu Bhagnani presents, ये इधर Ajay Kapoor productions private limited, और ये रहा MissionRaniganj का पोस्टर। तो ये जो पोस्टर आप देख रहे हैं इसमें देखिए ये ढेर सारे मजदूर डिपिक्ट किए गए, यही लोग फंसे हुए थे और ये इंजीनियर गिल को आ, उनका रोल निभाया है AkshayKumar ने। और ये जो पूरा है, आपको लग रहा होगा कि ये ढेर सारे मजदूर हैं, ये फंसे हुए हैं, लेकिन जनता जो है ना वो बहुत गजब की होती है। वो जब अपने ऊपर आती है तो क्या-क्या चीर फाड़ कर डालेगी, कैसे चीर फाड़ कर डालेगी ये आप नहीं जानते। ये देखिए, ये मजदूरों की तस्वीर है जिसमें AkshayKumar इंजीनियर का रोल निभा रहे हैं और मजदूर दिखाए गए हैं कि ये सब फंसे हुए हैं, ये लेकिन आपको लग रहा होगा कि हाँ वाकई ठीक है, लेकिन ये ठीक नहीं है साहब, क्योंकि ये फ़र्ज़ीवाड़ा है। ये AkshayKumar ने जो फिल्म बनाई है या जो जिसमें उन्होंने रोल किया, ये उसमें कंप्लीट फ़र्ज़ीवाड़ा है। फ़र्ज़ीवाड़ा इसलिए कि जिन पैंसठ लोगों को बचाने पर यह फिल्म बनी है वो पैंसठ लोग, हालांकि पैंसठ पोस्टर में तो मुश्किल से दस पंद्रह लोग दिख रहे हैं, ये दस पंद्रह लोग भी जो है फ़र्ज़ीवाड़ा करके बनाया गया है ये पोस्टर। इसको समझने के लिए आपको इसके अगले हिस्से पर चलना पड़ेगा, जब मैं आपको दिखाऊंगा ये।
ये इसको कहते हैं जादू। किस तरीके से पूजा एंटरटेनमेंट ने AkshayKumar की फ़िल्म के पोस्टर के साथ जादू किया है। ये जादू, ये ये देखिए, ये AkshayKumar है और ये सारे मजदूर, वही पोस्टर जो इसके पहले मैंने दिखाया था, इसमें ये गोला वोला नहीं लगाया हुआ था, इसमें ये गोला लगाया हुआ है। तो इसमें फ़र्ज़ीवाड़ा क्या है? फ़र्ज़ीवाड़ा ये है कि एक मजदूर जो है उसको दो जगह दिखाया गया है पोस्टर में। पैंसठ मजदूरों की कहानी है, पैंसठ मजदूरों की, और ये पैंसठ लोग भी पोस्टर के लिए AkshayKumar की फ़िल्म में नहीं मिले। ये है इस फ़िल्म का जादू, इसको कहते हैं मैजिक ऑफ AkshayKumar। तो जादूगरी देखिए, अब इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं, आपकी समझ में ज्यादा बेहतर आएगा। ये देखिए, सबसे पहले देखिए ये ये लाल घेरे में इस मजदूर को देखिए, ये देखिए मुंह फाड़े हुए, और ये ऊपर लगा हुआ ये हेडगियर में जो है लाइट जल रही है। अब यही मजदूर बिल्कुल सेम टू सेम, ये देखिए, यही उठाकर यहां चिपका दिया गया है। तो यहां देखिए नंबर एक, ये एक, और यही आदमी जो है यहां पर देखिए, अगर चलेंगे तो ये है यहां पर नंबर दो, सेम टू सेम आदमी दो जगह दिखाई दे रहा है एक ही पोस्टर में। पैंसठ मजदूरों की कहानी है, फ़िल्म बनाने चले हैं, ग्रैंड फ़िल्म। कहा जा रहा है कि AkshayKumar ने जिंदगी में इतनी महंगी फ़िल्म नहीं की है। 500 करोड़ रुपए से ज्यादा वासु भगनानी ने इस फ़िल्म पर लगाया, उनकी भी जिंदगी की यह सबसे महंगी फ़िल्म है, और पोस्टर पर लाने के लिए मजदूर नहीं मिले। इसी तरीके से यहां देखिए, ये एक, इस मजदूर को देखिए, और यही सेम ये, और इसके बाद मैं दिखाता हूं आपको सेम मजदूर, ये मजदूर और ये मजदूर, ये और ये हरे गोले में दोनों मजदूर सेम है। इसी तरीके से अब आइए पीले गोले में, ये देखिए यहां, यहां एक, और यहां देखिए, यहां नीचे कोने में, मैं इसको थोड़ा सा ऊपर कर देता हूं, इससे आप सहूलियत से देख पाएंगे। ये देखिए, ये मजदूर और नीचे जो ये मजदूर है, ये दोनों सेम है, ये और ये पीले गोले वाले। तो ये है AkshayKumar की महान फ़िल्म। इसके अलावा देखिए, यहां देखिए मुंह खोले हुए, ये ये जो नीला घेरा है और यहां देखिए सेम टू सेम यहां पर भी आप ये देखिए, ये दूसरे नंबर का है। ये है इनकी हालत, ये है इनकी फिल्म की हालत। ये बनाने चले हैं महान फिल्म, ये इनको भारत और इंडिया का झगड़ा करना है, इनको दिखाना है कि नहीं भारत अच्छा है, इंडिया खराब है। और ये फिल्म बना रहे हैं AkshayKumar और अब क्या है वासु भगनानी और पूजा एंटरटेनमेंट। पैंसठ मजदूरों पर बनी हुई फिल्म में पोस्टर में दिखाने के लिए कितने, अगर लाल हरा दो, ये तीन और ये चार, तो चार मजदूर नहीं मिले। मतलब केवल जितने कलाकार हैं इनमें दिखाने के लिए चार और चाहिए थे। तो 500 करोड़ की बजट की फिल्म, भारत और इंडिया का झगड़ा, राष्ट्रवादी कुमार का इम्तिहान, और चार कलाकार नहीं मिलते उनको मजदूरों की कहानी पर बनी हुई फिल्म के पोस्टर बनाने के लिए। तो कुल मिलाकर कहानी का कहने का मतलब यह है कि अगर हम कहें कि ये जो पूरा पोस्टर है, ये जो पोस्टर है, इसको आप कह सकते हैं कि ये पोस्टर जो है मुकम्मल तौर पर फर्जी है। ये AkshayKumar की फिल्म का पोस्टर फर्जी है, झूठ है, इसमें धोखा दिया गया है, ये नकली लगता है। और ये है राष्ट्रवादी कुमार की स्थिति। जो मूल सवाल है और जो कहने की जरूरत है और जिस पर सोचने की जरूरत है वो एक लाइन है, और वो लाइन ये है कि जब पोस्टर इतना फर्जी तो फिल्म कितनी होगी। ये सवाल है और इस सवाल पर सोचिएगा, क्योंकि ये वो लोग हैं, ये वो लोग हैं जो नरेटिव गढ़ते हैं राष्ट्रवाद का। ये पत्रकार हैं कि कलाकार हैं कि कुछ और हैं, समझ में नहीं आता, लेकिन ये लोग राष्ट्रवाद का नरेटिव गढ़ते हैं, इंडिया बनाम भारत की बात करते हैं और हमसे इम्तिहान लेते हैं। हमारी भारतीयता पर, हमारे राष्ट्र प्रेम पर, हमारे देश प्रेम पर, हमारी राष्ट्रवादी नैतिक, नैतिकता पर ये लोग सवाल खड़े करते हैं, सर्टिफिकेट बांटते हैं। तो जो लोग एक पोस्टर तक बनाने के लिए ईमानदार नहीं है, करोड़ों लोगों के साथ धोखा किया है AkshayKumar ने भारत की जनता से, वो लोग राष्ट्रवाद की बात करते हैं, भारत और इंडिया के नाम पर झगड़ा कराते हैं। ये झगड़ा कितना जायज़ है इस पर सोचना हमारा और आपका काम है। हम लोग इस पर सवाल करें और सोचें कि क्या भारत बनाम इंडिया का जो नैरेटिव सेट किया जा रहा है उसमें इस देश की बेरोजगारी का कोई हल है, इस देश की महंगाई का कोई हल है, इस देश में जो सांप्रदायिक हिंसा हो रही है उसका कोई हल है? और अगर इस देश की किसी भी समस्या का हल नाम में नहीं है तो सवाल है कि ये झगड़ा क्यों है, ये झगड़ा कौन लोग कराते हैं, ये झगड़ा क्यों कराते हैं, इस पर सोचिएगा। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कीजिए और हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल है नवीन जर्नलिस्ट, आप मुझे भी फॉलो कर सकते हैं। नमस्कार।